प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। भविष्य के लिए तैयार SAIL, भविष्य के लिए तैयार मानव संसाधन पर परिचर्चा सत्र आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में सेंटर बनाने पर विशेषज्ञ समिति की बैठक आयोजित। और SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ने अंतर स्टील प्लांट तैराकी चैंपियनशिप में चार स्वर्ण पदक जीते। आप समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के SAIL के निर्देशक प्रभारी कार्यालय के मंथन सम्मेलन कक्ष में 10 जुलाई 2024 को भविष्य के लिए तैयार SAIL, भविष्य के लिए तैयार मानव संसाधन विषय पर एक परिचर्चा सत्र आयोजित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता निर्देशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने की, जिसमें SAIL के निर्देशक कार्मिक श्री के के सिंह ने RSP के सभी मुख्य महाप्रबंधकों और विभागाध्यक्षों के साथ विचार विमर्श किया। कार्यक्रम में कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निर्देशक मानव संसाधन तथा अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निर्देशक परियोजनाएं श्री तरुण मिश्र, कार्यपालक निर्देशक खान श्री आलोक वर्मा और कार्यपालक निर्देशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया भी उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए श्री भौमिक ने स्वप्रेरित और स्वचालित कार्यबल के महत्व पर विचार विमर्श किया। निर्देशक प्रभारी ने कहा कि RSP ने SAIL में अपने कर्मचारियों को सबसे अधिक शाबाश पुरस्कार दिए हैं। उन्होंने कहा, RSP ने हमेशा कर्मचारियों के योगदान को मान्यता देने में विश्वास किया है, जिससे अन्य कर्मचारियों में अपने अपने कार्य क्षेत्रों में उनके उदाहरण का अनुकरण करने की उत्सुकता पैदा हुई है। SAIL के मानव संसाधन को उद्योग जगत में सर्वश्रेष्ठ बताते हुए श्री के के सिंह ने कंपनी को और अधिक सक्रिय, प्रगतिशील और प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए कंपनी द्वारा की जा रही विभिन्न पहलों पर प्रकाश डाला। उन्होंने लोगों को और अधिक सशक्त बनाने और आदेशों का पालन करने की मानसिकता को बदलकर पहल करने की मानसिकता में बदलने की आवश्यकता दोहराई। निर्देशक कार्मिक ने SAIL के भविष्य के मानव संसाधन रोड मैप की भी संक्षिप्त जानकारी दी। मुख्य महाप्रबंधक ज्ञानार्जन एवं विकास एमआईटी रांची तथा अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निदेशक एमआईटी श्री संजय धर भी कार्य अधिगम की भावना तथा उच्च प्रदर्शन वाली अधिगम की संस्कृति के निर्माण पर जोर दिया, जिसमें कर्मचारी सीख सके तथा आगे बढ़ सके। श्री धर ने SAIL द्वारा ज्ञान अर्जित करने के लिए बनाए गए विभिन्न अवसरों के बारे में भी विस्तार से बताया।
इससे पहले निगमित कार्यालय के महाप्रबंधक मानव संसाधन श्री मुकेश कुमार ने कंपनी द्वारा क्षमता विकास और प्रगतिशील मानव संसाधन नीति रूपरेखा तैयार करने की दिशा में उठाए गए विभिन्न कदमों पर एक प्रस्तुति दी। बातचीत सत्र में कई वरिष्ठ अधिकारियों ने विभिन्न मानव संसाधन नीतियों के बारे में पूछताछ की तथा निदेशक कार्मिक के साथ विचारों पर चर्चा भी की। उप महाप्रबंधक मानव संसाधन ओडी सुश्री सिंपी पटेल ने कार्यक्रम का संचालन किया। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP में सेंटर बनाने पर विशेषज्ञ समिति की बैठक 11 जुलाई 2024 को आयोजित की गई। RSP के निर्देशक प्रभारी डीआई श्री अतनु भौमिक ने एक दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसमें SAIL की विभिन्न इकाइयों के सेंटर और संबंधित परिचालन से जुड़े कार्मिक शामिल हुए। इस अवसर पर मंच पर कार्यपालक निदेशक वर्ष श्री एस आर सूर्यवंशी, मुख्य महाप्रबंधक आयरन श्री बी आर पलई भी उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत के लिए डीआईसी और अन्य गणमान्यों ने ज्ञान द्वीप प्रज्वलित किया। इस अवसर पर बोलते हुए डीआईसी ने वर्तमान परिदृश्य पर प्रकाश डाला, जहां अपशिष्ट से धन अवधारणा पर अधिक जोर दिया जाता है। उन्होंने सेंटर बनाने की दक्षता, उत्पादकता और लागत प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए डिजिटलीकरण और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को शामिल करने की आवश्यकता को रेखांकित किया। श्री भौमिक ने प्रक्रिया अनुकूलन, ब्लास्ट फर्नेस से उच्च आउटपुट प्राप्त करने के लिए सेंटर की गुणवत्ता पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा, सिंटरिंग प्लांट हमारे लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए दो ब्लास्ट फर्नेस से 12,500 टन हॉट मेटल का उत्पादन करने के लिए महत्वपूर्ण है। उन्होंने स्थिरता के महत्व पर प्रकाश डाला। डीआईसी ने विशेषज्ञों की विविध टीम से परिचालन में दक्षता बढ़ाने और कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए चर्चा करने और विचार विमर्श करने का भी आग्रह किया। श्री सूर्यवंशी ने अपने संबोधन में प्रतिभागियों से सिंटरिंग प्रक्रिया से संबंधित महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर चर्चा, विचार विमर्श, आदान प्रदान और अन्वेषण करने के लिए विशेष तकनीक मंच का सर्वोत्तम उपयोग करने का आग्रह किया। उन्होंने कोक दर और ईंधन दर को कम करने, कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए सिंटर की गुणवत्ता सुनिश्चित करने पर जोर दिया। उन्होंने क्षेत्र के विशेषज्ञों से इस क्षेत्र में देश की सर्वोत्तम प्रक्रियाओं के बारे में चर्चा करने और अगली आधुनिकीकरण प्रक्रिया में उपयोग कर की जाने वाली भविष्य की तकनीकी का पता करने का भी आग्रह किया। उन्होंने कहा, यह मंच एक दूसरे से सीखने और ब्रेकडाउन की पुनः आवृत्ति से बचने और उपकरणों उपलब्धता बढ़ाने की खामियों पर काम करने का एक अच्छा अवसर प्रदान करता है। SAIL की विभिन्न इकाइयों अर्थात भिलाई इस्पात संयंत्र, बोकारो इस्पात संयंत्र, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र और आरडीसीआईएस एवं सीआईटी की विशेषज्ञ टीमों ने चुनौतियों को और अवसरों सहित अपनी अपनी इकाइयों में सेंटर बनाने की प्रक्रियाओं में सर्वोत्तम प्रक्रियाओं पर प्रस्तुति दी। सत्र में प्रक्रिया नियंत्रण में नवाचारों और परिचालन रखरखाव में सर्वोत्तम प्रक्रियाओं पर ध्यान केंद्रित किया गया, जिससे उपस्थित लोगों को अपने संचालन को अनुकूलित करने के लिए बहुमूल्य अंतर्दृष्टि और राजनीति रणनीति प्रदान की गई।
एक दिन के विचार विमर्श के अंत में एक सीडी कैंट चर्चा का आयोजित किया जाता है, जिसमें श्री एस आर सूर्यवंशी ने अध्यक्षता की और सुधार के लिए कार्य योजना का आकलन किया। सबसे पहले उद्घाटन सत्र की शुरुआत राष्ट्रगान के साथ हुई। श्री बी आर पुल्लई ने सभा का स्वागत किया। सहायक प्रबंधक एसपी तीन श्री शानू सिन्हा और प्रबंधक एसपी दो श्री संदीप अवस्थी ने कार्यक्रम का संचालन किया। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के कर्मचारियों ने चार स्वर्ण पदक जीतकर अंतर स्टील प्लांट तैराकी चैंपियनशिप अपने नाम कर कंपनी का नाम रोशन किया है। स्टील प्लांट स्पोर्ट्स बोर्ड द्वारा आयोजित यह कार्यक्रम 9 और 10 जुलाई को तैराकी प्रशिक्षण केंद्र JRD Tata sports complex Jamshedpur में हुआ था। पुरस्कार वितरण समारोह के मुख्य अतिथि खेल आयोजक एवं प्रशिक्षण केंद्र के मुख्य के प्रमुख श्री विभूति दांड अड़सारा थे। उन्होंने विजेताओं को पदक प्रदान किए। इस अवसर पर सचिव एसपी एसबी श्री सौरभ शुक्ला, पर्यवेक्षक एसपी एसबी श्री सच्चिदानंद सिंह तथा अन्य गणमान्य उपस्थित व्यक्ति भी उपस्थित थे। रोल शॉप के ओसीडी श्री प्रदीप कुमार बारिक ने 50 मीटर और 100 मीटर की फ्री स्टाइल वर्ग में क्रमशः शून्य शून्य तीन तीन दो तीन सेकेंड तथा शून्य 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 वन दो दो सेकेंड का समय लेकर दो स्वर्ण पदक जीते। रिपेयर शॉप इलेक्ट्रिकल के तकनीशियन श्री रुद्रनारायण साहू ने भी 50 मीटर और 100 मीटर बैक स्ट्रोक श्रेणी में क्रमशः शून्य शून्य पाँच चार शून्य छः सेकेंड और शून्य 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 एक पाँच सात सेकेंड का समय लेकर दो स्वर्ण पदक जीते। RSP, आईएसपी, जेएसडब्ल्यू और टाटा स्टील के लगभग 30 प्रतिभागियों ने विशेष कौशल और खेल भावना का प्रदर्शन करते हुए प्रतियोगिता में भाग लिया। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।